नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर JTET परीक्षा 2024 की तैयारी को लेकर के। तो देखिए, हम आपको यहां पर JTET परीक्षा की तैयारी के लिए विभिन्न राज्यों में, सभी राज्यों में जो पात्रता परीक्षाएं हुई है उसके महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर का प्रश्न पत्र को तैयारी करवाते रहते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर जो आपको झारखंड में जो परीक्षा होने वाली है, झारखंड का भी प्रीवियस ईयर यहाँ पर करवा दिया जाएगा। उसके साथ साथ यहाँ पर जो है आपको जो J C R T text book JAC की किताब है उससे आपको सारा तैयारी यहाँ पर करवाया जा रहा है, क्योंकि जे सी आर टी से ही सारे प्रश्न आपको लगभग यहाँ पर निकल के आते हैं। इसके पहले भी दो परीक्षाएं जो आकलन हुई थी उसमें जे सी आर टी किताब का जैक का जो किताब था हूबहू प्रश्न यहाँ पर किताब से भिड़े हुए थे। उसके बाद अभी जो सहायक आचार्य की परीक्षा चल रही है उसमें भी आए हुए हैं। तो आप सभी अब यहाँ पर JTET की बारी है। तो JTET इसके पहले देखिए 2013 और 2016 में हुए हैं, वहाँ के भी प्रश्न पत्र को यदि आप अवलोकन कीजिएगा तो आप देखिएगा सारा प्रश्न आपका जो है टेक्स्ट बुक से ही निकल के आता है। बाहर का प्रैक्टिस सेट बाजारू किताब आप नहीं पढ़ेंगे, अगर लिए हैं तो समझिए कि वहाँ से आपको धोखा होने जा रहा है और बहुत अच्छा मार्क्स आपका नहीं आ पाएगा। लेकिन यदि आप झारखंड का जो टेक्स्ट बुक किताब है उसको पढ़ लेते हैं तो आपको देखिए यहाँ जुड़ने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन यदि आप नहीं पढ़ पा रहे हैं, नोट्स नहीं बना पा रहे हैं, तो आप यहाँ से ज़रूर जुड़ेंगे। सिर्फ और सिर्फ आपको कितने रुपए मिलते हैं, तो चार सौ निन्यानवे रुपये में यहाँ सारे नोट्स मिल जाएंगे और उसकी सारी क्लासेज मिल जाएगी। तो अभी जुड़ेंगे। चलिए देखिए, हम आपके लिए लेकर के आए हुए हैं टेंस के अंतर्गत, किसके अंतर्गत? टेंस के अंतर्गत past perfect continuous tense को। इसके पहले हमने कल यहाँ पर देखा था past perfect tense को, ठीक है। तो एक एक टॉपिक को हम लोग डेली यहाँ पर प्रैक्टिस करते हैं। तो आप सभी अगर English में अच्छे मार्क्स लाना चाहते होंगे तो English की तैयारी के लिए जुड़ जाइएगा। साथ ही साथ यहाँ सभी सब्जेक्ट की J C R T text book का हैंड रिटन नोट्स सभी सब्जेक्ट का आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। तो आप सभी यहाँ से अवश्य जुड़ करके तैयारी कर लीजिएगा। चलिए देखिएगा क्या है इसका पहचान, क्या है इसका पहचान, कैसे पहचानेंगे। देखिए अंतिम में हम आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी करवाएंगे। क्या करवाएंगे? ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी करवाएंगे लास्ट में, तो आप वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहिएगा। पहले इसको हम लोग देख लेते हैं पहचानेंगे कैसे। रूल ऑफ आइडेंटिफिकेशन, पहचान का नियम क्या है। If we get रहा था, रहे थे, रही थी, E T C at the last part of verb in Hindi sentence with given time is called past perfect continuous tense, ठीक है। जिस हिंदी क्रिया के वाक्य के अंत में रहा था, रहे थे, रही थी इत्यादि के साथ समय सूचक शब्द लगा हुआ रहता है। क्या लगा हुआ रहता है? समय सूचक शब्द लगा हुआ रहता है, तो उस वाक्य को हम लोग past perfect continuous tense के अंतर्गत कहते हैं, ठीक है। उसको past perfect continuous tense कहते हैं। क्लियर? देखिए जैसे यहाँ है, राम दो घंटों से पढ़ रहा था, राम दो घंटों से पढ़ रहा था, ठीक है। यहाँ पर क्या चीज़ लगा हुआ था? रहा था, सबसे पहला चीज़ पहचान था, रहा था।
अब रहा था के साथ समय सूचक शब्द होना चाहिए। तो देखिए दो घंटों से ये समय सूचक शब्द है। तो देखिए रहा था आपका किसमें था, पास्ट कंटिन्यूअस में भी था, याद रखिएगा पास्ट कंटिन्यूअस में भी रहा था लगता है, लेकिन उसके साथ समय सूचक शब्द नहीं रहता है। तो अगर रहा था के साथ समय सूचक शब्द दे दे, दो घंटों से, चार घंटों से, जनवरी से, फरवरी से, ये समय सूचक शब्द दे दे तो आप उसको past perfect continuous tense में ले जाइएगा। ठीक है, टेंस का नाम अगर पूछेगा तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा अंग्रेजी में कि क्या है, पहले टाइम रहेगा और उसमें we four रहेगा, टाइम और we four रहेगा तो past perfect continuous tense है, और केवल we four रहेगा तो पास्ट, अ, कंटिन्यूअस टेंस है। क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट आपको है? नहीं है। चलिए आगे और बनाते हैं, डाउट को क्लियर करते चलेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, Ram had been teaching for two hours, Ram had been teaching for two hours. ठीक है, तो देखिए हैड किस में लगता है बताइए, पास्ट में लगता है ना, फिर we four किस में लगता है बताइए, कंटिन्यूअस में लगता है ना, और समय किस में लगता है तो कंटिन्यूअस में, यानी पास्ट। और यहाँ पर देखिए हैड परफेक्ट के लिए भी हो गया, तो ये पास्ट टेंस चल रहा था और हैड परफेक्ट में लगता था, तो पास्ट परफेक्ट और we four लगा था कंटिन्यूअस टेंस। ठीक है, तो तीनों चीज़ इसमें देखने को मिल रहा है, past perfect continuous tense यह हो जाएगा। चलिए देखिएगा रूल ऑफ स्ट्रक्चर, इसको बनाते कैसे, अगर कोई आपको बनाने के लिए दे दिया या उसको चुनने के लिए दे दिया तो आप क्या, किस आधार पर चुनिएगा कि ये कौन सा टेंस है, तो इसी स्ट्रक्चर के आधार पर आप चुनिएगा, चाहे इसी स्ट्रक्चर के आधार पर, अ, यहाँ पर क्या कीजिएगा, ट्रांसलेशन करवाइएगा। ठीक है, तो इसको याद रख लीजिएगा। सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, उसके बाद यहाँ पर हेड आएगा, उसके बाद बीन आएगा, उसके बाद we four आएगा, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर फोर या सिंस, यानी फोर या सिंस ऑब्लिक टाइम, कोई एक लगाएंगे, चाहे फोर लगाएंगे चाहे सिंस, और उसके बाद लास्ट में टाइम लगाएंगे हम लोग। ठीक है, समझ गए होंगे आप सभी की। इसको पहचानने के लिए नियम है, सब्जेक्ट होना चाहिए, अगर हेड है फिर बीन है फिर we four है, तो आप समझ जाइए कि सब्जेक्ट है, हेड है, बीन है, we four है, तो क्या समझना है, past perfect continuous tense. क्या समझना है, past perfect continuous tense को समझना है। एक एग्जाम्पल देख लीजिए आप यहाँ पे, राम सुबह से रामायण पढ़ रहा था, राम सुबह से रामायण पढ़ रहा था। सबसे पहला चीज अगर हिंदी में रहेगा तो रहा था, फिर सुबह से तो समय, आ, रहा था और समय जैसे आया आपको दिमाग में डाल देना है past perfect continuous. ठीक है, चलिए अब देखिएगा इसको कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, तो यहाँ पर राम सब्जेक्ट है तो राम हो गया। अब राम के बाद हैड हमेशा लगाना है, फिर बीन हमेशा लगाना है। ठीक है, तो subject plus had plus been, उसके बाद we four लगाना है। तो we four यानी वर्ब, वर्ब यहाँ पर क्या है, पढ़ना, पढ़ना का रीड, रीड का हो गया रीडिंग, और उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना है, तो ऑब्जेक्ट क्या है, रामायण, द रामायण। ठीक है, और उसके बाद फोर या सिंस लगाना था। तो देखिए यहाँ पर सुबह से, तो सुबह निश्चित है, सुबह का समय निश्चित होता है, शाम का समय निश्चित होता है, दोपहर का समय निश्चित होता है, तो ये सभी समय के साथ आप क्या लगाइएगा, सिंस लगाइएगा। क्या लगाइएगा, सिंस। तो सिंस मॉर्निंग हो गया, सिंस मॉर्निंग। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, वे पाँच दिनों से मोबाइल से संदेश भेज रहे थे। वे पाँच दिनों से मोबाइल से संदेश भेज रहे थे। वे पाँच दिनों से मोबाइल से संदेश भेज रहे थे, ठीक है। देखिए वे का क्या हो गया, सबसे पहले सब्जेक्ट लीजिएगा, दे हो गया, ठीक है, दे। उसमें पाँच दिनों से मोबाइल से संदेश भेज रहे थे, ठीक है। तो दे के बाद क्या लगेगा, हेड लगेगा, फिर बीन लगेगा, ठीक है। अब भेजना, भेजना का सेंडिंग होता है, तो यहाँ पर V for subject plus had plus been, और फिर जाके स्ट्रक्चर देखिएगा we four, तो सेंड का सेंडिंग क्या मैसेज, सेंडिंग मैसेज, क्या मैसेज, तो ऑब्जेक्ट है मैसेज किससे, तो टू मोबाइल, और यहाँ पर क्या है, कितने दिनों से, पाँच दिन, तो पाँच दिन, पाँच दिन कोई टाइम फिक्स नहीं है। अगर दिन का नाम दे देता है यहाँ पर, दिन का नाम जैसे रविवार, सोमवार, मंगलवार, तो यहाँ पर सिंस आप लगाते हैं, लेकिन ये पाँच दिन कह रहा है, देखिए फाइव डेज, तो इसका कोई निश्चित समय नहीं है कौन सा पाँच दिन, इसलिए यहाँ पर फोर लगेगा, ठीक है। तो फोर फाइव डेज देखिए लगा हुआ, फोर फाइव डेज, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, थोड़ा सा हम लोग फोर और सिंस का यूज देखेंगे। इसके पहले भी हमने फोर और सिंस का यूज आपको बता दिया है, लेकिन एक बार इस टेंस में फिर से हम फोर और सिंस का यूज बता रहे हैं। आप सभी अभी तक जिनको क्लियर नहीं होगा एक बार क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि फोर और सिंस से एक प्रश्न आपके एग्जाम में रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। फोर और सिंस से एक प्रश्न आपके एग्जाम में भरने के लिए आएंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर फोर है और एक तरफ फोर बनाया हुआ है, एक तरफ सिंस बनाया हुआ है। तो देखिए दो दिन से, चार दिन से, यानी दिन की अवधि बताने के लिए, दिन की अवधि, अवधि मतलब दिन का समय कि दो घंटा, दो दिनों से, चार दिनों से, पाँच दिनों से, दस दिनों से, ऐसे अगर देगा तो वहाँ पर फोर लगाइएगा। लेकिन दिन का नाम दे दे, जैसे रविवार से, सोमवार से, मंगल से, बुध से, बीफे से, ये दिन का नाम दे रहा है, तो दिन का नाम मतलब निश्चित समय हो गया, तो उसके लिए सिंस लगाइएगा। क्या लगाइएगा, सिंस लगाइएगा। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, अगला है दो घंटों से चार घंटों से समय की अवधि बताने के लिए यहाँ पर लोग फोर लगाते हैं। दो घंटों से चार घंटों से अगर ये समय बता रहा है तो समय की अवधि है, इसके लिए आप फोर लगाइएगा। लेकिन अगर यही कोई कह रहा है कि फाइव ओ क्लॉक, पाँच बजे से निश्चित हो गया भाई, जिस दिन भी वो काम किया होगा ना, पाँच बजे से किया होगा, पाँच बजे एकदम निश्चित टाइम है, फिक्स टाइम। सेवन ओ क्लॉक सात बजे से फिक्स टाइम, तब पाँच बजे से सात बजे से निश्चित समय बताने के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं, निश्चित समय बताने के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये सिंस लगेगा। क्लियर हो गया ना। चलिए नेक्स्ट दे देखिएगा, पाँच वर्षों से सात वर्षों से वर्ष की अवधि बताने के लिए फोर का प्रयोग होता है, ठीक है। पाँच वर्ष से कोई कह रहा है, कोई सात वर्ष से, कोई दस वर्ष से, ये समय की अवधि हो गया, ये वर्ष की अवधि हो गया, ठीक है। तो अवधि बताने के लिए हम लोग फोर लगाएंगे। लेकिन यही वर्ष का इंडिकेशन कर दे, उन्नीस सौ नब्बे से, उन्नीस सौ बानवे से, दो हज़ार एक से, दो हज़ार चौबीस से, ये वर्ष का फिक्स, फिक्स टाइम आपको दे दिया, तो जिसमें निश्चित समय होगा, निश्चित समय वहाँ पर सिंस लगाइएगा, यानी सिंस उन्नीस सौ नब्बे, सिंस उन्नीस सौ बाईस, since two since two thousand twenty four, ये सभी के पहले आपको सिंस लगाना है। क्लियर हो रहा है ना? फोर सिंस क्लियर हो रहा है कि नहीं बताते चलिए, सबको क्लियर हो रहा है, सबको यहाँ से पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो चलिए अगला देखते हैं हम लोग, ठीक है। अगला है यहाँ पर देखिएगा, टेन मिनट्स, फाइव मिनट्स, दस मिनटों से, पाँच मिनटों से फोर लगाइएगा, अनिश्चित है। लेकिन सुबह से, शाम से, दोपहर से निश्चित समय सिंस, यानी सुबह निश्चित समय होता है, शाम का भी निश्चित समय होता है, दोपहर का भी, तो निश्चित समय रहेगा तो उसके लिए सिंस लगाइएगा। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, ऑल सीजन्स, सभी ऋतुओं के नाम के पहले, ऑल सीजन सभी ऋतु के नाम के पहले आपको क्या लगता है? ऑल सीजन सभी ऋतु के नाम के पहले क्या लगता है? तो आपको सभी ऋतु के नाम के पहले ये सिंस लगता है। Summer, winter, rainy, spring season, ठीक है, तो इसके पहले सिंस लगता है। क्लियर, तो सिंस लगेगा, हो गया ना। चलिए फोर सिंस देख लीजिए। अब आते हैं नेक्स्ट निगेटिव सेंटेंस को देख लीजिएगा, क्योंकि सेंटेंस पहचानने के लिए आता है। निगेटिव सेंटेंस में क्या होगा, तो rule of structure, negative sentence का देखिए स्ट्रक्चर है subject plus had plus not plus been plus V four plus object plus for या सिंस प्लस टाइम। इससे पहचानिएगा, यानी उसमें नोट रहेगा। सिर्फ जो अफर्मेटिव सेंटेंस था उसमें हैड के बाद नोट लगा देना है, यही रूल है। क्लियर, हैड के बाद नोट लगा देना है, यही रूल है निगेटिव सेंटेंस का। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, रमन सुबह से अखबार नहीं पढ़ रहा था। रमन जो है सुबह से अखबार नहीं पढ़ रहा था, ठीक है। सबसे पहले सब्जेक्ट लगाइएगा तो सब्जेक्ट हो गया रमन, उसके बाद हैड, हैड लगाना है सब्जेक्ट के अनुसार हैड, उसके बाद नोट बिन। एक चीज़ आपको बताया था, देखिए हैड, इसके लिए कोई भी सब्जेक्ट के साथ हैडे लगेगा पास्ट में। इसके लिए ये नहीं है कि आई के साथ हैड नहीं लगेगा, वी के साथ हैड नहीं लगेगा, ही के, सबके साथ हैड लगता है। आपको हमको कल का स्ट्रक्चर में भी आपको हैड वाला पूरा दे दिए हैं, ठीक है। तो शुरू से जुड़ करके जब आप तैयारी कीजिएगा ना तो बहुत अच्छा होगा। देखिए अब एक चीज़ आपको बता देते हैं, अभी देखिए अभी क्या है आपका एक से पाँच, अभी क्या है आपका एक से पाँच के जो शिक्षक हैं उनका देखिए अभी टेस्ट सीरीज हम चला रहे हैं, क्योंकि बहुत अधिक तैयारी हो गई, टेस्ट सीरीज चला रहे हैं, ठीक है। आज टेस्ट सीरीज का ये चौथा दिन, पाँचवा दिन चला जाएगा। तो आपको बता देते हैं कि जो शिक्षक अब तक टेस्ट सीरीज में नहीं जुड़े हैं वो ज़रूर जुड़िए, वो ज़रूर जुड़िए टेस्ट सीरीज में। आप जब एग्जाम देंगे ना तो आपको समझिए, चाहे आप घर पर ही एग्जाम दीजिए, कहीं भी एग्जाम दीजिए, जब आप एग्जाम देंगे ना और देखेंगे आपका नंबर कितना आ रहा है तो आपको तैयारी बहुत अच्छा होने लगेगा। और बल्कि कीजिए कि ओ एम आर सीट ले लीजिए और उसी पर टेस्ट सीरीज दे दे के अभी से तैयारी कीजिए, ठीक है। बहुत अच्छा तैयारी हो जाता है। यहाँ देखिए परीक्षा का कब घोषणा हो जाएगा ना, इसका देखिए कोई गारंटी नहीं है, परीक्षा का कब घोषणा हो जाएगा इसका कोई गारंटी नहीं, इसलिए आप सभी को पढ़ते रहिए, ठीक है। और आपका टेंस यहाँ चल भी रहा है, तो टेस्ट सीरीज का कीमत जो है आपका बीस गो टेस्ट सीरीज अभी हम करवा रहे हैं, उसके लिए आपको दो सौ रुपये मूल्य होते हैं, दस रुपये डेली देते हैं तब। लेकिन आपको यहाँ पर जब एक बार आप परचेज करते हैं तो एक सौ पचास रुपये में ही आपको सारी टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, आप उसमें टेस्ट लगा सकते हैं। और साथ ही साथ देखिए प्राइज की भी उसमें राशि रखी गई है। फर्स्ट प्राइज पचास रुपये का है, सेकंड प्राइज बीस रुपये का, थर्ड प्राइज दस रुपये का। तीन विजेता को उसमें से प्राइज दिए जाते हैं। तो आप सभी अभी भी जुड़ करके यहाँ से तैयारी कीजिए और प्राइज की राशि भी पा सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर देखिए ये हो गया।
अब देखिएगा, मैं सुबह से अंग्रेजी नहीं सीख रहा था, ठीक है। मैं तो सबसे पहले सब्जेक्ट लगाइए, तो सब्जेक्ट आई हो गया, आई के अनुसार हैड नोट बिन यहाँ तक तो लगेगा ही ना, लगेगा ही, ठीक है। अब देखिए वी फोर होता है, वी फोर क्या हो गया, सीखना, सीखना का लर्न होता है, क्या होता है, लर्न होता है। इसी में एन आई एन जी लगाएंगे, लर्निंग, लर्निंग हो जाएगा, लर्निंग English, ठीक है, लर्निंग English, लर्निंग क्या, ऑब्जेक्ट क्या है, English. अब देखिएगा फॉर या सिंस लगाइएगा टाइम के अनुसार, तो टाइम क्या है, सुबह से, सुबह फिक्स टाइम होता है ना, सुबह फिक्स टाइम होता है, मॉर्निंग जिसको कहते हैं, तो उसके पहले हम लोग सिंस लगाएंगे, ठीक है, क्या लगाएंगे, सिंस लगाएंगे। क्लियर हो गया होगा ना। चलिए एक और देख लेते हैं, एक और देख लेते हैं। मीरा, एक और है यहाँ पर देख लीजिए, मीरा दो घंटों से संगीत नहीं सीख रही थी, मीरा दो घंटों से संगीत नहीं सीख रही थी, कैसे बनेगा, सबसे पहले सब्जेक्ट तो मीरा, फिर हैड, फिर नोट, ये बीन, ये तो हमेशा चलेगा हैड नोट बीन स्ट्रक्चर में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए संगीत नहीं सीख रही थी, नहीं सीख रही थी, सीखना वर्ब सीखना है, तो सीखना का लर्न हो गया, लर्न का लर्निंग हो जाएगा, तो लर्निंग और क्या संगीत, संगीत के लिए म्यूजिक होता है, म्यूजिक। और अब यहाँ पर बचा समय, तो समय के अनुसार फोर या सिंस लेते हैं, तो दो घंटों के लिए क्या लगेगा बताइए, दो घंटों के लिए क्या लगेगा, फोर, लेकिन यहाँ दो घंटा ना दे करके यहाँ दे देता फाइव ओ क्लॉक, तो क्या लगता है सिंस, तो four, four two hours, four two hours लिखा हुआ है, बनाया हुआ है। आप सब स्ट्रक्चर को समझ लीजिए, ट्रांसलेशन भी आपका आसान हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिएगा इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में पहला इस तरह का होता है, जब वाक्य का प्रारंभ क्या से होता है तो उसको कैसे बनाएंगे। एक हम लोग लिखते हैं क्या आप आ रहे हैं, क्या तुम आम खा रहे हो, क्या सीता बाजार जा रही है, क्या रमन पुस्तक पढ़ रहा है, क्या वाले प्रश्न जिसमें यस नो में सिर्फ जवाब देना पड़ता है, ठीक है। तो इसको कैसे बनाएंगे, तो इसके लिए सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब होता है, तो हेड आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर बीन आएगा, फिर we four आएगा, फिर ऑब्जेक्ट आएगा, फिर फोर या सिंस और फिर टाइम आएगा। बात समझ गए, कब, जब वाक्य का प्रारंभ क्या से होगा तब। क्लियर हो गया ना, जब वाक्य का प्रारंभ क्या से होगा ऐसा तब होगा। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर आपका जो है दिया हुआ, यहाँ पर दिया हुआ है, क्या वह दो घंटों से रो रहा था, क्या वह दो घंटों से रो रहा था, ठीक है। तो देखिए क्या के लिए सबसे पहले हम लोग लेंगे हेड, उसके बाद लेंगे सब्जेक्ट हेड, उसके बाद है बी, ठीक है, और उसके बाद we four, तो we four weep, रोना का क्या होता है, रो रहा था, रोना का वीप, तो वीप का वीपिंग। अब देखिएगा दो घंटों से, यहाँ पर टाइम, इस टाइम के अनुसार फोर या सिंस लगाइएगा, ठीक है। तो four two hours, four two hours, clear हो गया ना, क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, अगला है जब प्रश्नवाचक शब्द what, where, when, why वाक्य के बीच में आता हो, वाक्य के बीच में आता हो तब क्या करेंगे हम लोग, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, क्वेश्चन वर्ड्स लगाएंगे, फिर हेड लगाएंगे, फिर सब्जेक्ट, फिर बीन, फिर we four, फिर ऑब्जेक्ट, फिर फोर या सिंस, फिर टाइम, ठीक है। देखिए रेखा एक महीने से कहाँ जा रही थी, रेखा एक महीने से कहाँ जा रही थी, ठीक है। तो सबसे पहले कहाँ, कहाँ जो है प्रश्नवाचक शब्द है, तो प्रश्नवाचक शब्द सबसे पहले लगाएंगे तो वेयर, फिर क्या लगाना है हैड, फिर क्या लगाना है सब्जेक्ट रेखा, फिर क्या लगाना है बीन, और उसके बाद भी फोर, ठीक है। क्या लगाना है भी फोर, क्या लगाना है भी फोर, भी फोर क्या है जाना, जाना का गो का गोइंग हो गया। अब देखिएगा यहाँ पर फोर या सिंस जो लगाना है वो यहाँ पर टाइम को देख करके, तो एक महीना बोल रहा है। अगर महीना का नाम देता, महीना का नाम देता जनवरी फरवरी तो सिंस लगाता, लेकिन एक महीना पीरियड बता रहा है, टाइम ऑफ पीरियड, समय की अवधि बता रहा है, इसलिए यहाँ पर क्या लगाएंगे फोर लगाएंगे, तो फॉर वन मंथ। क्लियर हो गया ना, फॉर वन मंथ। चलिए अब देखिए इसका ऑब्जेक्टिव या वस्तुनिष्ठ प्रश्न कुछ है उसको हम लोग करेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न को यहाँ पर हम लोग करेंगे, जो कि हमारा एग्जाम में वस्तुनिष्ठ प्रश्न ही आएगा, लेकिन हम आपको थोड़ा सा यहाँ पर डीपली करवा देते हैं जिससे कि आपको किसी भी तरह का काम हो तो ये नोट्स आपको हर तरह से काम करते रहेगा, ठीक है। चलिए देखिएगा, Ram had been suffering from fever since last night, write the name of tense. यह किस प्रकार का टेंस है आपको बताना है। चलिए यहाँ पर नाम दिया हुआ है affirmative, past indefinite tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Affirmative tense ये तो होता ही नहीं है, ये ऑलरेडी गलत आपको दे दिया गया। पास्ट इंडिफिनिट टेंस इसमें क्या होता है बताइए, subject plus V two plus object होता है, इसमें भी है, इसमें यह है ही नहीं स्ट्रक्चर में। past perfect में क्या होता है, past perfect में होता है subject plus had plus been plus V three plus object, वो भी नहीं है इसमें, है। देखिए क्या दिया है, सब्जेक्ट तो है, फिर हैड भी है, फिर बीन है, फिर यहाँ भी फोर है, भी थ्री है ही नहीं, इसलिए यह past perfect में भी नहीं जाएगा, past perfect में भी नहीं जाएगा। देखिए जब आप स्ट्रक्चर जानिएगा ना तो आप टेंस को आराम से पहचान लीजिएगा, इसलिए स्ट्रक्चर को याद कर लीजिएगा। अगला है past perfect continuous tense. Structure बोलिए past perfect continuous tense का, तो सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, फिर हैड होगा, फिर बीन होगा, फिर भी फोर होगा, होगा ना। तो चलिए देखिए यही कुछ सारा कुछ था ना इसमें आपका, देखिए यही था, सब्जेक्ट था, हैड था, बी फोर था, भी फोर था, ऑब्जेक्ट था, फिर फोर या सिंस, ठीक है। तो ये किस में जाएगा बताइए, ये किस में जाएगा, past perfect continuous tense में जाएगा। राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है, देखिएगा, they had not been eating an apple since morning, write the name of tense. कौन सा टेंस है बताना है, ठीक है। तो चलिए यहीं पर देख लेते हैं, सबसे पहले सब्जेक्ट है, फिर हैड है, फिर नॉट है, फिर बीन है, फिर भी फोर है, फिर ऑब्जेक्ट है, फिर फोर या सिंस है, फिर टाइम है। यानी ये किस में होता है, तो ये सारा कुछ होता है आपको past perfect, किस में होता है, past perfect continuous tense में होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर चार ऑप्शन है, आप समय नहीं बर्बाद करेंगे। पास्ट कंटिन्यूअस के लिए आप जनरल करते हैं सब्जेक्ट प्लस वाज या were plus V four plus object होना चाहिए था, जो कि आपके पास नहीं है। past perfect के लिए आपको बता दिए subject plus had plus been plus V three होना चाहिए, तो भी थ्री इसमें है ही नहीं, इसलिए यह भी नहीं है। अब past perfect continuous के लिए क्या बताया गया था, तो past perfect continuous के लिए बताया गया subject plus had plus been plus V four plus object, प्लस फॉर या सिंस प्लस टाइम, यही है ना। तो ये चीज़ को आपको रख लेना है, ठीक है। चलिए देखिएगा past indefinite tense, past indefinite tense, इसी का पास्ट इंडेफिनिट टेंस में क्या होता है, तो subject plus V two plus object होता है। क्लियर हो गया, क्लियर हो गया ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है had Radha been dancing for two days, had Radha been dancing for two days, write the name of sentence. यह किस प्रकार का वाक्य है, आपको वाक्य चुनना है, आपको क्या चुनना है, वाक्य चुनना है, बताइएगा, ठीक है। देखिए हैड सबसे पहले अगर ऑक्सिलरी वर्ब किसी में भी लगा हुआ है, कोई भी सेंटेंस में अगर ऑक्सिलरी वर्ब पहले लग रहा हो शुरुआत से ही, वो समझिए कि आपका क्या चीज़ है, तो ये क्वेश्चन, ये क्या है, क्वेश्चन सेंटेंस है, ठीक है, क्वेश्चन यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। और लास्ट में देखिएगा यहाँ पर हंसुआ छाप यानी इंट्रोगेटिव साइन भी दिया हुआ रहेगा, तो ये प्रश्नवाचक है यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। ऐसे हम लोग देख लेते हैं, ऑप्शन यहाँ देखते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन मार्क्स लगा हुआ है, निगेटिव सेंटेंस होगा नहीं क्योंकि नोट नहीं लगा हुआ है, यानी अब बच गया only for one option interrogative sentence जो कि राइट है, राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, where had you been eating since nineteen ninety, write the name of sentence. Where लगा हुआ, देखिए क्वेश्चन वर्ड्स, ये क्वेश्चन वर्ड्स वेयर लगा, डब्ल्यू एच वाला वर्ड से प्रारंभ होगा और लास्ट में क्वेश्चन मार्क्स भी लगा हुआ है, तो ये तो ऑलरेडी इंट्रोगेटिव में चला गया, किस पे चला गया, इंट्रोगेटिव में, देखने की आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है, देखने की आवश्यकता ही नहीं है, तो इंट्रोगेटिव में इसको कर दीजिएगा, राइट आंसर सी हो जाएगा। क्लियर। अगला देखिएगा, Radha had been clothing, Radha had been cleaning the room since five o'clock, write the name of sentence, ठीक है। Radha had been cleaning the room, सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट जो है आपका नाउन है, नाउन है तो इसमें क्या होता है, आपको अफर्मेटिव सेंटेंस में हम लोग लेके जाते हैं, क्योंकि इसमें नोट भी नहीं है इसलिए निगेटिव भी नहीं होगा, क्वेश्चन मार्क्स भी नहीं है इसलिए इंट्रोगेटिव भी नहीं होगा, यानी आपको होगा अफर्मेटिव सेंटेंस। क्लियर, आपको क्या होगा, अफर्मेटिव सेंटेंस होगा। चलिए अगला देखिएगा, Radha had not been watching TV nine o'clock, Radha had not been watching TV nine o'clock, क्या लगेगा बताइए, फोर या सिंस, आपको फोर लगेगा, सिंस लगेगा, फार लगेगा, नन ऑफ this, क्या लगेगा, ठीक है। देखिए नाइन ओ क्लॉक मतलब क्या बोल रहा है, नौ बजे से, क्या बोल रहा है, नौ बजे से, ठीक है, नाइन ओ क्लॉक मतलब नौ बजे से, तो नौ बजे ये निश्चित समय बता रहा है कि किसी भी दिन काम हो तो नौ बजे होगा, निश्चित टाइम है, ठीक है, फिक्स टाइम है, तो निश्चित टाइम के साथ हम लोग क्या लगाते हैं, सिंस लगाते हैं, ठीक है, इसलिए इसका राइट आंसर सिंस होगा। अब सिंस किस में है आपको बताना है, बी में है, तो बी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, You had been sleeping in the room six hours, room in the six hours, you had been sleeping in the room, तुम कमरे में छः घंटे से सो रहे हो। सिक्स आवर मतलब छः घंटों से, छः घंटों से। ये, ये छः घंटा कोई फिक्स टाइम नहीं है, कौन सा छः घंटा टाइम नहीं बता रहा है, तो फिक्स नहीं है, तो यहाँ पर फोर लगाइए, फोर लगाइए, तो राइट आंसर इसका फोर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। It had been raining three days, it had been raining three days, for since समन या कोई नहीं। ठीक है, थ्री डेज तीन दिनों से, कौन सा तीन दिन भाई फिक्स नहीं किया। अगर यही बोलता सोमवार से वर्षा हो रही है, मंगल से हो रही है, तो वहाँ पर क्या लगाते हैं हम लोग, तो वहाँ पर सिंस लगाते हैं। लेकिन यहाँ पर किसी तरह का टाइम फिक्स नहीं किया है, इसलिए आपको फोर लगेगा। राइट आंसर इसका फोर हो जाएगा। क्लियर। तो इस तरह से देखिए हम लोग past perfect continuous tense को समाप्त कर लिए। अब एक बार English का मैराथन क्लास टेंस का हो जाएगा, कल हम लोग फ्यूचर को थोड़ा थोड़ा कंप्लीट कर लेंगे, टेंस की समाप्ति हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद क्या स्टार्ट करेंगे, तो वॉइस स्टार्ट करेंगे, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस थोड़े थोड़े आपको बनाने दिखा देंगे, जिससे कि आपका एग्जाम में किसी भी तरह से आए तो आपका एग्जाम निकल जाए। देखिए आपको एक सौ एक प्रतिशत हम बता रहे हैं कि आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगा, जैसे जैसे कह रहे हैं उसी से तैयारी कर लीजिए। ठीक है, वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, धन्यवाद।